हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मैंगो कस्टर्ड विद आइसक्रीम मैंगो कस्टर्ड विद आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने दो जगह पर दोद लिया है एक पतिले में हम आइसक्रीम बनाएंगे और दुसरे पतिले में हम कस्टर्ड बनाएंगे आइस्क्रीम बनाने के लिए मैंने एक पतिले में दो गिलास फुल क्रीम मिल्क डाला है और उसको उबलने के लिए रख दिया है अब उसमें हमने दो पैकेट बदाम मिक्स के डाले हैं जिसमें इलाइची और बदाम का पाउडर होता है और उसको डाल कर हमने उसको बॉयल होने के लिए रख दिया यह तब तक पकाना है जब तक कि मिल्क आधा ना जाए एक दूसरे पतिले में मैंने एक लिटर दूद लिय है वैभी फूल क्रीम ही लिया है उसमें थोड़े से दूद में थंड़े दूद में दो चमच कस्टड पाउडर मिलाया है और उसको कस्टड पाउडर को उस मिल्क में थोड़े दूद में अच्छे से मिला लेंगे और जब उसमें बॉयल आना शुरू होगा कस्टड वाले एक लिटर मिल्क में, तो आप धिरे-धिरे कस्टड वाला दूद, मिला हुआ दूद, उसमें मिला देंगे, और उसको लगातार चलाते रहेंगे, एक कटोरी चीनी मैंने इसमें अड़ कर दी है, और लगातार उसे चलाते हुए हम दो से तीन मिनट तक पका लेंगे, आइस्क आइस्क्रिम को हमने मिक्सर ग्रांडर में डाल कर थंड़े होने के बाद, मिक्सर ग्रांडर में डाल कर उसको एक बाद घुमा दिया है, और उसको फ्रीजर में जमने के लिए रख देंगे, उदर से कस्टड भी हमने फ्रीज में रख दिया है थंड़ा होने के लिए, लग प्रभग 6-7 घंटे के बाद दोनों चीज़े हमारे ठंडी हो गई, आइस्क्रीम भी जन्ग पर रेडी हो गई, अब एक ग्लास में मैंने पहले एक एक स्कूप आइस्क्रीम का डाला, उसमें हमने मैंगो के पीसीज कटे हुए डाले उसके उपर, मैंगो पीसीज जानने के बाद हम उपर से कस्टर डालेंगे, कस्टर के उपर एक बार फिल से मैंगो के कटे हुए पीसीज डालेंगे, अब हम उसके उपर से एक एक स्कूप आइस्क्रीम का और डाल देंगे, कटे हुए बदाम से गार्णिश करेंगे, उपर से चैरी डाल देंगे, हमारा डेजर्ट डेडी है, अगर आपको मैंगो कस्टर्ड विद आइस्क्रीम की रेस्पी पसंद आई है, तो प्लीज मेरे चैनल हर्ब्स और स्पाइसिस को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूले, और एक बात यह रेस्पी जरूर अपने घर में ट्राइ करें, थैंक्ये,